सरकारी विभाग आम लोगों को कानून बताते नहीं थकते। किसी भी छोटी सी मामूली कोई वायलेशन की हो तो इमीडिएटली फाइन भी भरना पड़ जाता है। अगर बिजली का बिल टाइम पर नहीं देंगे तो इलेक्ट्रिसिटी काट दी जाएगी। इस तरीके से जब सरकारी विभाग आम लोगों के साथ पेश आते हैं तो आपको उम्मीद और तवक्का ये होती है कि ये सरकारी विभाग खुद सभी कानूनों का पालन करते होंगे। कोई भी इलीगैलिटी इन डिपार्टमेंट्स में आपको, इन कॉरपोरेशंस में आपको देखने को नहीं मिलती होंगी जिनकी एसोसिएशन सरकार के साथ है। अगर बात की जाए Jammu Kashmir power development corporation limited की, Jammu Kashmir power development corporation के पावर हाउस जो करनाह खुमरिया डिस्ट्रिक्ट Kupwara में है, उसको लेकर जम्मू कश्मीर पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी ने एक ऑर्डर जारी किया। ऑर्डर ये जारी किया कि Jammu Kashmir pollution Jammu Kashmir power development corporation illegaly एक Stone Crusher Kupwara में ऑपरेट कर रही है। उस Stone Crusher को लेकर ये कहा गया कि जनरली आपको कोई भी Stone Crusher अगर ऑपरेट करना है कि क्योंकि ये ऑरेंज कैटेगरी में आता है, हाई पोल्यूटेंट है, इसकी वजह से आपको पहले Jammu Kashmir pollution control committee से परमिशन लेनी होती है उनकी, जब वो आपको सैंक्शन दे देते हैं और वो ये मेजर करते हैं कि क्या आपने जो एडिक्वेट पोल्यूशन कंट्रोल डिवाइसेस हैं वो आपने इस्तेमाल किए हैं या नहीं किए हैं, पोल्यूशन कंट्रोल के जो मेजर्स लेने की ज़रूरत है वो आपने लिए हैं या नहीं लिए हैं। तो ये सारी चीज़ें चेक करना जो है वो Jammu Kashmir pollution control committee का काम है। इस मामले में ये कहा गया कि Jammu Kashmir power development corporation के पावर हाउस जो करनाह खुमरिया डिस्ट्रिक्ट Kupwara में है, उन्होंने बिना वैलिड कंसेंट के एक Stone Crusher को इलीगली अनऑथराइजेडली चलाकर रखा हुआ है। उसको लेकर भी जेकेपीडीसी के कंसर्न जो मैनेजर थे उनको नोटिस भेजे गए। पहला नोटिस भेजा गया 21 सितंबर 2021 को, दूसरा नोटिस भेजा गया 20 अक्टूबर 2021 को, और बार बार उनसे इस नोटिस के जरिए ये पूछा गया कि आप बताएं आपके खिलाफ लीगल एक्शन क्यों ना लिया जाए, आपको पेनल्टी क्यों ना लगाई जाए, आपके Stone Crusher को बंद क्यों ना किया जाए जब आप इलीगली ऑपरेट कर रहे हैं। लेकिन आप देखें कि दोबारा से जब पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी के स्टाफ ने Kupwara में 4 नवंबर 2021 को Stone Crusher की इंस्पेक्शन की, तो इंस्पेक्शन में मालूम ये चला कि ना ही उन्होंने Stone Crusher को बंद किया है, बिना Jammu Kashmir pollution control committee के कंसेंट के अभी तक वो बिना कोई पोल्यूशन कंट्रोल डिवाइस का इस्तेमाल किए और पोल्यूशन कंट्रोल मेजर्स का इस्तेमाल को इंश्योर किए वो अपना काम किए जा रहे हैं। Stone Crusher को उन्होंने ऑपरेशनल रखा हुआ है। इसके चलते 13 नवंबर 2021 को रीजनल डायरेक्टर जो पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी के हैं कश्मीर के, उन्होंने कहा कि Stone Crusher को बंद करना होगा।
अनऑथराइज्ड ऑपरेशन क्योंकि वो काफी देर से कर रहे थे, इसके चलते एक ऑर्डर जो है वो मेरे पास है, ये 20 जनवरी 2022 का ऑर्डर है, जिसमें जो Water Prevention and Control of Pollution Act है या Air Prevention Control of Pollution Act है या एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट है, इसके तहत ताकतें इस्तेमाल करते हुए जम्मू कश्मीर पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी ने यह आदेश दिए कि Stone Crusher को इमीडिएटली बंद कर दिया जाए। डिप्टी कमिश्नर से ये कहा कि आप इस जाकर इस Stone Crusher को क्लोज करें, इसे इमीडिएटली सील करें। जो चीफ इंजीनियर है इलेक्ट्रिसिटी एंड मेंटेनेंस पीडीडी के कश्मीर के, उन्हें ये कहा गया कि आप इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई जो इस यूनिट को हो रही है उसे इमीडिएटली स्नैप कर दें। और साथ ही में जो मैनेजर है जम्मू कश्मीर power development corporation power house के, उन्हें ये कहा गया कि आप ऑपरेशन सीज कर दें, Stone Crusher को ऑपरेट करना बंद कर दें। ये तो एक ऑर्डर है। इसी तरीके के कई सारे ऑर्डर्स आपको जम्मू कश्मीर पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी की वेबसाइट पर मिल जाएंगे, जिसमें इसी तरीके से सरकारी अस्पताल हो, सरकारी कॉरपोरेशंस हो, ये सरकारी विभाग हो, इन सभी के अलग अलग यूनिट्स को लेकर कहीं बायोमेडिकल वेस्ट का मामला है, कहीं इलीगल ऑपरेशन का मामला है, कहीं सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट नहीं बना हुआ, कहीं पोल्यूशन कंट्रोल मेजर्स नहीं लिए जा रहे, और इस तरीके से कई सारे ऑर्डर्स पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी बार बार टाइमली निकालता रहता है, वार्निंग्स भी देता है इन यूनिट्स को और नोटिसेस भी भेजता है इन यूनिट्स को। लेकिन ऐसा लगता है कि सरकारी विभागों को कोई लेना देना पोल्यूशन के साथ नहीं है, कोई लेना देना एनवायरनमेंट के साथ नहीं है, कोई लेना देना आम लोगों की सेफ्टी के साथ नहीं है। वही कारण है कि जब नोटिसेस भेजे जाते हैं तो नोटिसेस का जवाब नहीं मिलता और ये लास्ट मेजर जो है वो पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी लेता है जब भी किसी यूनिट को सील करने के आदेश दे दिए जाते हैं। इसका मतलब यही कि बार बार नोटिसेस भेजे, जवाब कोई नहीं मिला, बार बार सवाल पूछे गए, जवाब कोई नहीं मिला। उनसे कहा गया कि आप ऑपरेशन या तो ठीक करें, सैंक्शन लेने के बाद करें, या पोल्यूशन कंट्रोल मेजर्स अडॉप्ट करें, कोई सुनवाई नहीं हुई। उसके बाद जाकर क्लोजर के ऑर्डर्स जो हैं वो देने पर पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी मजबूर हो जाती है। लेकिन कई बार उन मामलों में देखने को ये भी मिलता है कि पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी क्लोजर के ऑर्डर्स तो दे दी जाती है, दे देती है, लेकिन उन ऑर्डर्स की इंप्लीमेंटेशन भी ऑन ग्राउंड नहीं होती। इस मामले में तो कुपवाड़ा की डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को मालूम होगा कि Stone Crusher को फाइनली सील किया गया या नहीं किया गया, लेकिन आम लोगों का सवाल जरूर ये बनता है कि जब सारे कानून आम लोगों को सिखाने के लिए सरकारी विभाग या सरकारी कॉरपोरेशंस आ जाती हैं, वो तब ये क्यों नहीं देखती तो कि वो खुद कितने कानूनों का उल्लंघन कर रहे हैं। और एक सरकारी विभाग, एक सरकारी कमेटी जो है वो दूसरे सरकारी विभाग को ये कह रही है कि आप कानूनों का उल्लंघन कर रहे हैं, उन्हें नोटिस भेज रही है कि आप कानूनों का उल्लंघन ना करें, आप पोल्यूशन कंट्रोल मेजर्स जो है वो अडॉप्ट करें, लेकिन वो सुनकर राजी नहीं।
तब तक जब तक इमीडिएट क्लोजर के ऑर्डर्स नहीं दे दिए जाते। यही मामला हमें कई सारी म्युनिसिपल काउंसिल्स और म्युनिसिपल कमेटीज में भी देखने को मिला कि उधमपुर में भी आपको एनवायरमेंटल कॉम्पनसेशन करोड़ों के हिसाब से लगानी पड़ी, रजौरी में भी आपको लाखों के हिसाब से एनवायरमेंटल कॉम्पनसेशन लगानी पड़ी, लेकिन म्युनिसिपल काउंसिल और कमेटीज भी सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के कानून हो उन्हें लेकर सीरियस नहीं है, एनवायरमेंटल कानून हो उनको लेकर सीरियस नहीं है। ऐसा लगता है कि ये डेवलपमेंट की दौड़ में, विकास की दौड़ में केवल टारगेट अचीव करने हैं, लेकिन जो सही तरीका है कि आपको एनवायरनमेंट का भी ख्याल रखना है, आपको कानूनों का भी ख्याल रखना है, आपको ज़ाब्ते का भी ख्याल रखना है, ऐसा लगता है इन सरकारी विभागों को लगता है कि कानून का पालन केवल आम आदमी को करना ज़रूरी है, इन विभागों को करना ज़रूरी नहीं है।